कहानी की शुरुआत में एक आइलैंड का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हम एक स्पीड बोट को भी देखते हैं, जिस पर एक फोटोग्राफर कुछ मॉडल्स की फोटो ले रहा था। लेकिन इसी के साथ हम पानी के नीचे एक शार्क को भी घूमता हुआ देखते हैं। तभी अचानक से चार सिर वाला एक शार्क उस पर हमला करके उसको मार देता है। इसके बाद एक मॉडल पानी में ब्लड को नोटिस करती है और वह सबको इसके बारे में बताती है, जिसके बाद उनको शार्क के ऊपर वाला हिस्सा दिखाई देता है और वह फोटोग्राफर उस शार्क की फोटो लेने लगता है। लेकिन वह शार्क स्पीड बोट की ओर तेजी से बढ़ रहा होता है और केवल एक ही झटके में सभी को एक साथ में मार देता है। इसके बाद हम पुलिस हेडक्वार्टर का सीन देखते हैं, जहां पर ऑफिसर स्टर्लिंग वॉकी टॉकी पर इसी घटना के बारे में सुन रहा था। इसके बाद वह डेप्यूटी जूलिया को लेकर उस जगह को चेक करने पहुंच जाता है, लेकिन उन दोनों को वहां पर कुछ भी दिखाई नहीं देता और वहां से केवल इनको एक कैमरा मिलता है। इसके बाद स्टर्लिंग कैमरे में फोटो को चेक करने लगता है, जिसमें उन्हें चार सिर वाला शार्क दिख जाता है और अब इसको देखने के बाद दोनों बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाते हैं। अब अगले सीन में स्टर्लिंग और जूलिया एक मरीन बायोलॉजिस्ट डॉक्टर एंजी से मिलते हैं। फिर वह उसको चार सिर वाले शार्क की फोटो दिखाते हैं और पूछते हैं कि क्या असल में ऐसी शार्क भी हो सकती है। लेकिन तभी वहां पर एक्वेरियम का ओनर थेडियस भी आ जाता है और कहता है कि ऐसा कोई शार्क नहीं होता, बल्कि इसको फोटोशॉप किया गया है। जिसके बाद डॉक्टर एंजी भी हामी भर देती है और वह दोनों ऑफिसर वहां से चले जाते हैं। अब अगले सीन में हम एंजी को उसके चार इंटर्न्स के साथ में एक नाव पर देखते हैं, जहां पर थेडियस उनको अपना प्लान बताता है, जो उस चार सिर वाले शार्क को पकड़कर अपने एक्वेरियम में रखना चाहता था, क्योंकि अब उसके एक्वेरियम में बहुत ही कम विजिटर्स आते थे, लेकिन चार सिर वाले शार्क को देखने बहुत सारे लोग आएंगे और इस तरह से उसका एक्वेरियम अच्छी तरह से चलने लगेगा। इसके बाद वह सभी नाव में बैठकर उस शार्क को पकड़ने निकल जाते हैं। अब कुछ देर में समुद्र के बीच में पहुंचकर वह मछली के खून को पानी में फेंकने लगते हैं और नाव के नीचे लगे कैमरे से नजर रखने लगते हैं। अब खून के स्मेल की वजह से वह शार्क वहां पर आ जाती है और नाव में लगे कैमरे पर हमला करके उसको तोड़ देती है। इसी के साथ वह अचानक से सियान पर हमला कर उसे पानी में लेकर चली जाती है और उसको मार कर खा जाती है। यह देख अब नाव पर मौजूद सभी लोग बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं, लेकिन तभी वह दोनों ऑफिसर भी नाव पर आ जाते हैं, जिसके बाद वह लोग स्टर्लिंग को सियान के बारे में बताते हैं। इसके बाद स्टर्लिंग चार सिर वाले शार्क की फोटो उन लोगों को दिखाता है और इसके बारे में पूछने लगता है, जिस पर वह लोग एग्री करते हैं कि यह तो वही वाला शार्क है। अब यह जानकर स्टर्लिंग और जूलिया केस के बारे में बात करने लगते हैं और बीच को बंद करने का डिसाइड करते हैं। इसके अगले सीन में हम उसी शार्क को समुन्द्र में घूमता हुआ देखते हैं, लेकिन इसी बीच समुन्द्र में एक फिशरमैन बोट लेकर मछली पकड़ने के लिए आया था। तभी वह शार्क उसके बोट पर हमला करके उसको पलट देती है और उस फिशरमैन को भी मारकर खा जाती है। अब अगले दिन हम देखते हैं कि थेडियस और एंजी फिर से उस शार्क को पकड़ने के लिए अपने इंटर्न्स को मना रहे थे।
जिसके बारे में सुनकर पहले तो वह लोग मना करते हैं, लेकिन फिर भी आखिरकार इसके लिए रेडी हो जाते हैं। इसके कुछ देर के बाद वह सभी डॉग पर पहुंच जाते हैं, जहां पर उनकी मुलाकात रेड नाम के एक शार्क हंटर से होती है, जिसको डॉक्टर एनजी ने बुलाया था और असल में वह उसका बहुत अच्छा दोस्त होता है। इसके बाद वह सभी नाव लेकर फिर से निकल जाते हैं। फिर हम समुद्र में कोरल रिसर्च की टीम को देखते हैं, जो कि वहां पर कोरल की जांच कर रहे थे, लेकिन तभी जांच करते हुए टीम की एक मेंबर दूसरी ओर चली जाती है और फिर हम उसी चार हेड वाली शार्क को देखते हैं, जो कि उस पर हमला करके उसको खा जाती है। वहीं दूसरी ओर हम नाव पर रा और केट को देखते हैं, जिनको इस खतरनाक काम के अंजाम के बारे में पता होता है, लेकिन फिर भी वह लोग सियान के लिए इस काम को करना चाहते थे। अब अगले सीन में हम एक दूसरे नाव को भी देखते हैं, जिसमें कुछ लोग घूमने के लिए आए हुए थे। तभी उनको वेव में एक वेल दिखाई देती है, जिसके बाद वह लोग उसकी फोटो लेने लगते हैं, लेकिन तभी अचानक से चार हेड वाली शार्क वहां पर आ जाती है और उस पर हमला करके उसको मार देती है, जिसे देखकर सभी लोग बहुत ही ज्यादा डर जाते हैं। इसके बाद नाव का गाइड जल्दी से पुलिस को इसके बारे में बताता है और इस बात को रेड भी सुन लेता है, इसलिए वह तुरंत ही उस शार्क की ओर बढ़ने लगता है। लेकिन अब शार्क भी नाव की ओर बढ़ना शुरू कर देती है, जिसे देखते ही गाइड भी तुरंत सभी को लेकर डॉग के तरफ भागने लगता है। तभी कुछ देर में स्टर्लिंग भी अपने दो ऑफिसर को लेकर यहाँ पर आ जाता है। अब गाइड जल्दी से सबको नाव से उतार लेता है। तभी एक ऑफिसर शार्क को देखकर उसको शूट करना शुरू कर देता है, लेकिन शार्क उस पर ही हमला करके उसको मार देती है। इसके बाद शार्क रेड के बोट की ओर जाने लगती है, लेकिन वह लोग पूरी तरह से तैयार होते हैं, क्योंकि वह लोग शार्क के ऊपर ट्रैकर लगाना चाहते थे, इसलिए शार्क जैसे ही पानी से बाहर आती है, रेड उसके ऊपर ट्रैकर लगा देता है। लेकिन तभी वह लिंडसी पर हमला करके उसको पानी में लेकर चली जाती है और उसको मारकर खा जाती है। अब इस बात से सभी लोग बहुत ही उदास हो जाते हैं और तभी हम देखते हैं कि शार्क की पूंछ उसके मुंह में बदल जाती है, जिसकी वजह से अब वह पांच हेड वाली शार्क हो जाती है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि वह लोग एक्वेरियम पहुंच जाते हैं और फिर स्टर्लिंग भी उनका साथ देने के लिए वहां पर आ जाता है। लेकिन अब्राहम थेडियस के ऊपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है, क्योंकि उसके वजह से कई लोगों की मौत हो गई है। इसके बाद वह थेडियस को गुस्से में मारने जाता है, लेकिन रेड उसको ऐसा करने से रोक देता है। वहीं दूसरी ओर बीच पर सर्फिंग कंपटीशन होने वाला था, लेकिन तभी वहां पर शार्क आकर लोगों पर हमला करके उनको खाने लगती है, जिसे देखते ही सभी लोग डरकर वहां से भागना शुरू कर देते हैं। अब यह बात जैसे ही स्टर्लिंग को पता चलती है, वह सभी लोगों के साथ में तुरंत बीच पर आ जाता है, जहां उनको पता चलता है कि शार्क ने पांच लोगों को खा लिया है और बहुत से लोग जख्मी भी हैं। यह सब देखकर एनजी को बहुत गुस्सा आता है और वह उस शार्क को मारने का डिसाइड कर लेती है। इसके बाद वह सभी से बताती है कि शार्क डॉल्फिन की आवाज से दूर भागती है, इसलिए वह स्पीकर से डॉल्फिन की आवाज निकालकर शार्क को एक जगह पर बुलाकर डायनामाइट से मारने का प्लान बनाती है। फिर वह लोग डॉग पर जाकर अपना फाइनल प्लान बनाते हैं। उनके पास में तीन स्पीकर थे जिनका इस्तेमाल करके वह लोग शार्क को अपनी ओर बुलाएंगे। इसके बाद स्टर्लिन और जूलिया पुलिस बोट से रेड के बोट के पीछे जाते हैं और कुछ दूर आगे जाकर दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं ताकि स्पीकर को लगा सकें। फिर थेडियस सभी लोगों से माफी मांगता है और बताता है कि उसने यह सब एक्वेरियम को बचाने के लिए किया था। इसके बाद एनजी स्पीकर को पानी में उतारने लगती है, लेकिन स्पीकर की आवाज सुनकर शार्क गलत डायरेक्शन में जाती है और वह स्टर्लिन के बोट की ओर पहुंच जाती है। फिर भी ट्रैकर के वजह से स्टर्लिन को पता चल जाता है कि शार्क उसकी तरफ आ रही है, लेकिन तभी अचानक से उनको शार्क का सिग्नल आना बंद हो जाता है क्योंकि शार्क अब उनके बोट के ठीक नीचे आ गई थी। अब जूलिया पानी में शार्क को खोजने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तभी शार्क बोट को एक जोरदार टक्कर मारती है, जिसकी वजह से जूलिया का बैलेंस खराब हो जाता है और वह पानी में गिर जाती है। इसके बाद वह शार्क उस पर हमला करके उसको खा जाती है। यह देखते ही स्टर्लिन उसको बचाने के लिए शार्क पर शूट भी करता है, लेकिन इसका कोई भी फायदा नहीं होता। अब जूलिया को खाने के बाद शार्क तेजी से स्टर्लिन की ओर जाती है और उसकी बोट के पंखों को तोड़ देती है, जिस वजह से उसकी बोट वहीं पर रुक जाती है। अब यह बात स्टर्लिन रेडियो के द्वारा रेड को बताता है, जिसके बाद रेड जल्दी से पानी में मछली का खून फेंकता है। अब इस वजह से शार्क स्टर्लिन को छोड़कर रेड की ओर जाती है, जिसको अपने ओर आते हुए देख रेड सबको तैयार हो जाने के लिए कहता है, लेकिन तभी शार्क पर लगा हुआ ट्रैकर निकल जाता है, जिसकी वजह से उन सबको लगता है कि शार्क वहीं रुक गई है। फिर वह लोग पानी में डायनामाइट को फेंक देते हैं और शार्क के आने का इंतजार करने लगते हैं। अब कुछ देर के बाद वह शार्क वहां पर आ जाती है और वह जैसे ही डायनामाइट को खाने वाली होती है, तभी उसकी जगह पर एक दूसरी नॉर्मल शार्क उस डायनामाइट को खा लेती है। अब इस बात से उनको लगता है कि फाइव हेड वाली शार्क ने उसको खा लिया है, जिस वजह से रेड रिमोट का बटन दबा देता है और वहां पर एक जोरदार ब्लास्ट होता है, जिसकी वजह से उस शार्क के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। यह देख अब सभी लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं, लेकिन उनकी खुशी ज्यादा देर के लिए नहीं थी। फिर हम देखते हैं कि वह फाइव हेड वाली शार्क उस शार्क के टुकड़े को खा रही होती है और वह रेड के बोट की ओर तेजी से जाती है, जिसके बाद वह रेड के बोट पर हमला करके उसके पंखों को तोड़ देती है, जिस वजह से उसकी बोट वहीं पर रुक जाती है। यह देख रेड रेडियो से स्टर्लिंग को सब कुछ बताता है, जिसके बाद स्टर्लिन उसकी ओर पुलिस हेलीकॉप्टर भेजने की बात करता है।
अब शार्क फिर से रेड के बोट को टक्कर मार देती है, जिससे केट का बैलेंस बिगड़ जाता है और वह पानी में गिर जाती है। यह देखते ही उसको बचाने के लिए राम भी पानी में कूद जाता है और दोनों तैरकर बोट की ओर जाने लगते हैं। लेकिन इस वक्त शार्क भी उनके पीछे होती है और कुछ ही देर में उनके बहुत नजदीक तक आ जाती है। यह देख थेडियस उसको हारपुल फेंक कर मारता है, जिसके बाद शार्क वहां से भाग जाती है। लेकिन अब हारपुल से बंधी हुई रस्सी थेडियस के पैर में फंस जाती है, जिस वजह से वह पानी में गिर जाता है और शार्क हमला करके उसको भी मार देती है। अब यह देखकर सभी लोग समझ जाते हैं कि अगली बारी उन लोगों की है, जिसके बाद रेड सबको गन दे देता है और कहता है कि अगर मरना है तो हम लड़कर मरेंगे। तभी शार्क फिर से बोट पर हमला करने के लिए आने लगती है। यह देखकर रेड सबको शूट करने के लिए कहता है, जिस वजह से शार्क डिस्ट्रैक्ट हो जाती है और दूसरे डायरेक्शन में चली जाती है। फिर वह लोग देखते हैं कि उनको बचाने वाला पुलिस हेलीकॉप्टर वहां पर आ गया है। इसके बाद हेलीकॉप्टर उनकी ओर जा ही रहा होता है, लेकिन तभी शार्क उड़कर हेलीकॉप्टर को पानी में गिरा देती है। इसके बाद वह फिर से बोट की ओर भी आने लगती है, जिसे देख रेड बचे हुए डायनामाइट को एक हुक से बांध देता है और राम को दूसरी ओर से जाल फेंकने के लिए कहता है, जबकि वह खुद दूसरी ओर हो जाता है। अब शार्क जैसे ही उस जाल की ओर आती है, रेड बोट से कूद कर उस पर हुक लगा देता है। इसके बाद शार्क बोट से दूर चली जाती है, लेकिन तभी पानी में एक जोरदार ब्लास्ट होता है। अब यह देखकर सभी को लगता है कि रेड भी उसमें मारा गया, लेकिन तभी वह पीछे से बोट के ऊपर आ जाता है, जिसको देखकर सभी लोग बहुत ही खुश हो जाते हैं। इसके बाद रेड एनजी से गले मिलता है और उसको शादी के लिए प्रपोज भी कर देता है, जिसके बाद एनजी उसको हाँ कर देती है और इसी के साथ मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। लेकिन अगर आपने पिछली वीडियो को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना।